होस्पिटल में जाकर टीटी का इंजेक्शन ले समझे और एक दिन कर रेष्ट कर ले जाए हैं अरे जाने दे जब देखो तो बहुत सिंसियर रहता ही है ट्रीटमेंट के लिए रख ले सर पैसे नहीं चाहिए आरे कोई बात नहीं रख ले और तू आखेले मज जाना बासकर स सर वो साइकल शंकर बो कबर इस करोगे मैं डीटेल्स कलेट कर रहा हूं सर सही एविदेंस नहीं मिल रहा है सर इन पर केस करके कोट में ले जाकर सजा दिलवा सकते हैं ऐसा समझते हैं तब तक हम सभी लोग रिटायर हो जाएंगे सर सिर्फ एक ही रास्ता है बिना किसी को पता चले इन सब का इंकाउंटर करने उसे मारने की जिम्यदारी मेरी है सर रावडी शंकर को पगड़ने के लिए मुंबई में पुलिस की अलग से टीम बनाई गई है अब उसका बचना ना मुम्किन है यह हमारे डिपार्टमेंट का अपमान है दस साल की उमर में साइकल पंक्चर की दुकान पर काम करने वाला आज किस नाम से फेमस है साइकल शंकर मुंबई पुलिस की आखों में धूल जोक रहा है उस पर 44 केस रजिस्टर हुए हैं कोई भी केस ओ पुलिटिकल पावर की शलू कर दिया है क्यों तक्लीफ कर रहा है उससे उठाकर नीचे भेग दे अपने आप तूट जाएगा क्या दादी तुम्हारे आखे कमजोर हो गई है क्या कैसी इस्त्रीक की है इस्त्रीक हुई शट पहनका चोरों को पकड़ने जा रहा है क्या स्टेशन में ओफिस बॉय का ही तो काम करने जा रहा है सठ्याने वाली हो सुभा सुभा बहुत ज्यादा मूँ चल रहा तुम्हारा अरे सत्या तुझे एक बहुत अच्छा पुलिस अफसर बनते हुए तेरे दादा जी देखना चाहते थे लेकिन उनकी इच्छा पूरी होने से पहले ही वो चले गए जाते वक कम से कम तू तो द मेरे जाने से पहले असाई बंजा इतना ही चाहती हूं इसका मदलब तो यह हुआ कि तुम जल्दी मरने वाली नहीं हो बद तमीजी नहीं छोड़ेगा बुड मॉनिंग बासकर सुभा सुभा नाश्ता ठूस रहा है हूं ठूस रहा हूं गुपता जी दोबले टंडा मसाला बीस इडली दस पूरी भाजी बारा डोसा पार्सल बनाओ जल्दी क्या वो नहीं ले जा सकते रोज हमें जाना पड़ेगा भासकर हम लोग यह जिन्दगी भर थोड़ी करते रहेंगे और दस पंदरा साल में तो हैड कॉंस्टेबल बनी जाएंगे तब जो चूनियर कॉंस इसको निगलने में अलग मजा आता है इसे चबा के नहीं खाना चाहिए सीधा मुझ में डलके गुड़ूप से अंदर निगल लो मजा आ जाता है तू भी एक निगलेगा ने मेरा गला चोटा है अरे निगलने मजा एगा लाओ मेरा दू अलो बोल भाई उटेव करने चल सक जाना हर चीज बरदाश्त है लेकिन इंडा वेस्ट होना बिलकुल बरदाश्त नहीं है मा कसं पागल है चाहँ पासल है कलेक्शन तकड़ा होना चाहिए चलो जाओ ठीक है बाई चलो शुरो जाओ निकालो निकालो अरे हाफ्ता निकाल निकालना पुली सामने खड़िया कुछ करने रही है क्या जमाना आ गया यह सांड मुझे घूर क्यों रहा है कब तो खड़ा रहेगा चाहता क्यों नहीं है आई को नाय पोलता है तू है याद रखना जान ले लोगा तरी वह जिंगुर ने अंडा गिरा है तो तू गरम हो गया यहां पर यह गुंडे लोग पबलिक को धो रहे हैं और तू पुतला बनके खड़ा है समझा कर समझा कर चलो डालो निकलते हैं इतनी दादागिरी से हफता मांग रहा था था कौन वो वो चंद्रा है शेयर ओटो चंद्रा इस एरिया का बहुत बड़ा गुंडा है 20 साल से कानून उसी के हिसाब से चलता है क्या बोलता है 20 साल से पुलिस ने कोई अक्षन नहीं लिया ऐसे होगा तो एंड काॉंटर करना चाहिए एंड काॉंटर क्या बोल रहा है ऐसी खलती हमें कभी नहीं करने चाहिए बासकर गुंडों पर हाट डाला तो उनके बच्चे बड़े होकर कसम खाकर हमारे खांदान क क्या मामा सुभा स्टेशन कैसे आना हुआ कुआ पालिस यूनिफार्म पहन कर काम क्या कर रहा है और वह बोल मेरे इजदा का फालुदा वि कर रहा है वो तेरा गूर मज़ जाके पाइनी लेकिया हा तु बोल स्राइब ने नहीं देखा सर आपको किसने बता है वाभी मार्केट में आया है सा फोन आया था वह हमारा हट भी नहीं भेज राए अरे उसे चोड़ी ना सर यह काउंसलर क्यों था उनके बेट की शादी यह भाई ठाकुर फॉल शादी में तो कपड़े बदल कर आ जाता है योनिफॉर्म पहन ली हां क्या करूं बुआ ड्यूटी पहले आती है ना रहने दे जब देखो ड्यूटी की बात करता रहता है मैंने तेरे लिए वाइट शर्ट वाइट धोती लाकर रखी है जब बदल ले आप जाए बुआ मै नमबर है नमबर को जाओ है ने प्रतिया में ड़्स्तिक कर दोखाय नहीं है न है मैं यही रहते हूं काशी मेरा मैं तुम निलम की बेहन हो दो क्या नेहीं कि जा बहु किंध ड्ले और tiene नंबर भाई क्या सथिया नंबर ले लिया लेकिन जमेगा नहीं तुझे थो ट्राय कब सच बोल रहा है क्या क्या है दोस्त होता इसा तो एफ्यों ने नोट कर बोड़ नुकर आपको बदा निये बाई काम की बाद आय तो मैं चौकी दार हुआ मजाक कर रहा है किसे रून रहे भाई अरे वही वह अर्विंद जा दो नेता जी तक आय नहीं आरे वह नेता ओया बेता वह और कितने तिन रहेंगा आई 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 बड़ीया आई भाद से आई सत्या कौन ही है खुद कही जोग पर हस रहा है यह एक्स मिनिस्टर नारायन शिंदे इस एरिया का सबसे बड़ा आद्मी है मुझे पुलिस की नौकरी इन्हों नहीं दिल वाई थी आउँ वो तो दिख रहा है एक जब को आपार ने दाजी दिनापार ने दाजी देनापार ने दाजी देनापार पासकर वो लड़की मुझे देखकर हसी बासकर सुबह से लड़कियों कोई घूर रहा हाथ तो नीचे कर अधे देख सत्या वो हस रही है देख तुम्हारा नाम क्या है हाँ नाम जसी जसी ओ क्रिस्चुन हो क्या क्यों कोई परिशानी है क्या नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है बाद में बदल लेंगे ना वह चोड़ो अच्छा नंबर बोलो नंबर क्यों पूछ रहे हो यह कैसा सवाल हुआ खुगसूरत लड़की देखी तो प्यार हो गया रव अब तुम 친ों अपने बामा की बेटी से प्यार करते हो आसा सुना था मैंने मामा की बेटी से मैं उस फालतू काउंसलर राम शेट की बेटी राज़ीशığ के बारे मैं बूल रहे हाँ है ऑ है जो सेवें द तो यहां खड़ी है मैं तुझे कहा कहा ढूंड रही थी फोटो निकाल रहे है तू भी चलना आप चलिए मैं आती हूं सत्या तू खाना खा कर जाना राजेश्री साथ साल पहले तुम्हारी वज़े से ही मेरे पिता जी न मुझे नासिक पढ़ने भेज दिया उन साथ सालों में एक दिन भी मैं तुम्हें नहीं भूली हूं लेकिन तुम मुझे पूरी तरह भूल कर मुझसे ही मेरा नाम पूछ रहे हो ऐसी बात नहीं मेरे मैं आई थी लेकिन आती उतारते बगती मैं तुम्हें पहचान गया था यह पुपोट जेसी नॉक कैसे बूल सकता हूं मैं तुम्हारी टांग इसने कले मुझे पहचान नहीं पाए वो भी ठीक है लेकिन हर लड़की को लाइम मारते हुए उसका फोन नंबर मांगते रहते हो अपनी शकल ही अचान घ्राइश्री राइश्री मेरी बात सुनो राइश्री राइश्री लव युआ